YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो बड़ी सौगात आज मिलने वाली है। आलमबाग बस अड्डे की सौगात मिलेगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इसमें शिरकत करेंगे, उद्घाटन इसका करेंगे। साथ ही आपको बता दें कि सुबह 10 बजे ये उद्घाटन किया जाएगा। 235 करोड़ की लागत से ये बस अड्डा बनकर तैयार हुआ है। उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा भी यहाँ पर मौजूद रहेंगे। परिवहन मंत्री स्वतंत्र देव भी कार्यक्रम में शिरकत करेंगे और बस अड्डे में 125 कमरे का लग्जरी होटल भी है। छह स्क्रीन है, सिनेमा हॉल है, शॉपिंग मॉल है और पार्किंग की भी पूरी सुविधा है। बस अड्डे से 750 बसों का संचालन किया जाएगा। महिलाओं के लिए भी 50 पिंक बसें चलाई जाएंगी। तीन एकड़ में 50 प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं। 50 बसों की अंडरग्राउंड पार्किंग की भी सुविधा की गई है। चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। अपने बयानों को लेकर अक्सर खुद सुर्खियों में रहने वाले भाजपा के केसरगंज सांसद बृजभूषण शरण सिंह एक बार फिर से अपने बयानों को लेकर चर्चा में आ गए हैं। बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह ने सपा बसपा गठबंधन की तुलना बरसाती कीड़ों से की है। जी हां, बीजेपी सांसद ने कहा है कि सपा बसपा गठबंधन पर जैसे ही बाढ़ आती है तो एक दूसरे से शत्रु जानवर सब इकट्ठा हो जाते हैं और बीजेपी सांसद ने कहा है कि फिलहाल मोदी लहर में सब बह जाएंगे, इसलिए एक दूसरे के पीछे सब भाग रहे हैं। तो सपा बसपा का गठबंधन लगातार जारी रहेगा, ये बड़ा बयान आया है। और साथ ही आपको बता दें कि कीड़े मकोड़ों की तुलना जो है वो सपा बसपा गठबंधन की कर डाली है कि जब भी चुनाव आते हैं तो एक दूसरे के पीछे सभी पार्टियों के नेता भागने लग जाते हैं, गठबंधन करने लग जाते हैं। तो कीड़े मकोड़ों की तरह इसे बताया गया है कि बरसात में जिस तरीके से कीड़े मकोड़े आते हैं उसी तरीके से ये गठबंधन को बताया गया है। सपा बसपा गठबंधन को लेकर ये निशाना साधा गया है। साथ ही आपको बता दें अखिलेश यादव का यह भी कहना है कि ये बरकरार रहेगा, सपा बसपा गठबंधन जो है वो लगातार बरकरार रहेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ निशाना भी इसे लेकर साधा जा रहा है कि जो सपा बसपा का गठबंधन है वो बरसात के कीड़े मकोड़ों की तरह है और जिस तरीके से बरसात में कीड़े मकोड़े आ जाते हैं उसी तरीके से एक दूसरे के पीछे सब भागने लग जाते हैं। और साथ ही सांसद ने यह भी कहा, बीजेपी सांसद ने, कि फिलहाल मोदी लहर लगातार बरकरार है, सब इसमें बह जाएंगे, इसलिए एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं सब और कीड़े मकोड़ों से तुलना कर डाली सपा बसपा गठबंधन की। तो बीजेपी सांसद ने कहा है कि जैसे ही बाढ़ आती है, सपा बसपा गठबंधन पर जैसे बाढ़ आती है तो एक दूसरे के शत्रु जानवर सब इकट्ठा हो जाते हैं और सब उनके खिलाफ एकजुट होने की कोशिश करते हैं। उसी तरीके से बीजेपी सांसद ने कहा कि फिलहाल मोदी लहर बरकरार है और मोदी लहर में सब बह जाएंगे, इसलिए सब एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं।
तो सपा बसपा गठबंधन को लेकर ये निशाना साधा गया है बीजेपी सांसद की ओर से, जिन्होंने निशाना साधते हुए कहा है कि बरसाती कीड़ों की तरह ये गठबंधन है, क्योंकि जब बाढ़ आ जाती है तो सब कीड़े एक दूसरे की तरफ भागने लगते हैं, उसी तरीके से ये लोग गठबंधन कर रहे हैं और चुनाव के वक्त इस तरीके का गठबंधन किया जाता है।